नमस्कार दोस्तों, GS RECIPE के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम भारतीय संविधान के इम्पॉर्टेंट अनुच्छेद के भाग तीन के बारे में डिस्कस करेंगे। इसके जो दो भाग हैं वह अपलोड किए जा चुके हैं और अगर इस वीडियो की पीडीएफ या जितनी भी वीडियो डल चुकी हैं उन सब की पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए टेलीग्राम लिंक पर जाकर आप वहाँ से इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन बोल रहा है कि वित्त विधेयकों के बारे में विशेष उपबंध किस अनुच्छेद के अंतर्गत जो है वह किया गया है। तो वित्त विधेयक के बारे में जो बताया गया है वह अनुच्छेद 117 में बताया गया है। Option number A is the right answer. अब इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि अनुच्छेद 117 में वित्त विधेयकों के बारे में विशेष उपबंध जो है वह किया गया है। और अनुच्छेद अगर 119 की बात करें तो अनुच्छेद 119 में संसद में वित्तीय कार्य संबंधी प्रक्रिया का विधि द्वारा विनियमन का प्रावधान किया गया है। और जो ये अनुच्छेद 123 दे रखा है, अनुच्छेद 123 में संसद के विश्रांति काल में अध्यादेश प्रस्तावित करने की राष्ट्रपति की शक्ति के बारे में बताया गया है। और ये जो अनुच्छेद 121 है, अनुच्छेद 121 में कहा गया है कि उच्चतम न्यायालय या उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के अपने कर्तव्यों के निर्वहन में किए गए किसी आचरण के विषय में संसद में कोई चर्चा जो है वह नहीं होगी। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब था वह क्या था? इस क्वेश्चन का सही जवाब था option number A is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न बोल रहा है कि संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत संसद के किसी सदन के सदस्य का पद सदन की अनुमति के बिना 60 दिनों तक सदन की सभी बैठकों में उसके अनुपस्थित रहने के आधार पर सदन द्वारा रिक्त घोषित किया जा सकता है। तो किस आर्टिकल के तहत ये किया जा सकता है या अनुच्छेद 101 के चौथे सब पार्ट के अंतर्गत किया जा सकता है? Option number B is the right answer. अब इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद 101 है, अनुच्छेद 101 से लेकर अनुच्छेद 104 तक संसद सदस्यों की निर्भरताओं के संबंध में प्रावधान करता है। और संविधान के 101 के चौथे सब क्लॉज में कहा गया है कि यदि कोई सदस्य 60 दिन की अवधि तक सदन की अनुज्ञा के बिना उसके सभी अधिवेशनों से अनुपस्थित रहता है तो सदन उसके स्थान को रिक्त घोषित कर सकता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वह क्या है? वह है option number B is the right answer. इस वाले क्वेश्चन में 60 दिन आप याद रखना, ये पूछा जा सकता है आपसे, है ना। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या था? वह था option number B is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन बोल रहा है कि एक तरफ लिस्ट सूची एक दे रखा है विषय और दूसरी तरफ सूची दो दर दे, दे रखा है जिसमें भारत के संविधान के अनुच्छेद के बारे में बताया गया है। अब इसको मिलान करना है। जो एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है, वार्षिक वित्तीय विवरण जो है वह अनुच्छेद 112 में बताया गया है। तो ए का हो जाएगा दो, ठीक है, सप्लीमेंट्री एक्स्ट्रा और एक्सेस ग्रांट यानी कि अनुपूरक अतिरिक्त या अधिक अनुदान जो है यह किसके अंतर्गत बताया गया या अनुच्छेद 115 के अंतर्गत बताया गया, तो बी का हो जाएगा चार। फिर उसके बाद अप्रोप्रिएशन बिल यानी कि विनियोग विधेयक जो है वह अनुच्छेद 114 के तहत बताया गया, तो सी का हो जाएगा तीन। और धन विधेयक की परिभाषा यानी कि डिफिनेशन ऑफ मनी बिल जो है वह 110 में बताया गया है, तो डी का क्या हो जाएगा, डी का हो जाएगा एक। चौबीस इकतीस जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। Option number C is the right answer. अब एक चीज़ मैं बताऊं, इस वाले क्वेश्चन में ना ये जो पहला स्टेटमेंट है और ये जो डी वाला है, इन दोनों को ना आप अच्छे से याद कर लीजिए, क्योंकि ये क्वेश्चन ना बहुत बार पूछा गया है। ओके, इसको मार्क कर लीजिएगा आप लोग। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब था वो क्या था, वह था option number C is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन बोल रहा है कि संविधान असाधारण परिस्थितियों में राष्ट्रपति को राज्यपाल के कृत्यों के निर्वहन हेतु उपबंध कर सकता है, तो किसके तहत ये जो है उपबंध कर सकता है, तो यह उपबंध कर सकता है अनुच्छेद 160 के according. Option number A is the right answer. अनुच्छेद 160 के तहत राष्ट्रपति के कुछ आकस्मिकताओं में राज्यपाल के कृत्यों का निर्वहन उल्लेखित किया गया है। और अनुच्छेद एक सौ बासठ की बात की जाए तो इसमें राज्य की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार के बारे में बताया गया है। अनुच्छेद 165 में राज्य का महाधियक महाधिवक्ता होगा यह बताया गया है। और अनुच्छेद 310 में संघ या राज्य की सेवा करने वाले व्यक्तियों की पदावधि का उल्लेख जो है वह किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वह है option number A is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन बोल रहा है कि संविधान के अनुच्छेद एक सौ बासठ के शीर्षक के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वह सही है। तो कौन सा कथन सही है? वह कथन है कि राज्य की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार से रिलेटेड है। कौन सा? अनुच्छेद एक सौ बासठ। Option number D is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या बोल रहा है? क्वेश्चन बोल रहा है कि भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के तहत उत्तर प्रदेश में महाधिवक्ता की नियुक्ति जो है वह होती है। तो किस अनुच्छेद के तहत होती है? यह अनुच्छेद एक सौ पैंसठ के तहत होती है। Option number A is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन बोल रहा है कि राष्ट्रपति के सिफारिश के बगैर कोई विधेयक जो कर लगता है विधायिका में नहीं रखा जा सकता, यह प्रावधान भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत जो है वह आता है। तो यह किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? यह अनुच्छेद 117 के अंतर्गत आता है। Option number A is the right answer. राष्ट्रपति की सिफारिश के बगैर कोई विधेयक जो कर लगाता है विधायिका में नहीं रखा जा सकता, यह प्रावधान जो है भारत के संविधान के 117 में बताया गया है। और जो अनुच्छेद दो है इसके अंतर्गत भारत और राज्यों की संचित निधियां और लोक लेखे का प्रावधान जो है वह किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वह क्या है? इस क्वेश्चन का सही जवाब है option number A is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि संविधान में मंत्रिमंडल कैबिनेट शब्द का एक ही बार प्रयोग हुआ है और वह कहाँ पर इसका प्रयोग हुआ है? वह प्रयोग हुआ है अनुच्छेद तीन सौ बावन में। Option number A is the right answer.
संविधान में मंत्रिमंडल यानी कि कैबिनेट शब्द का प्रयोग जो है वह अनुच्छेद तीन सौ बावन में हुआ है। और संविधान में चौवालीसवां चौवालीसवां जो संविधान संशोधन जो हुआ था ना, संविधान संशोधन जो हुआ था, इससे पूर्व मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग नहीं हुआ था। लेकिन चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा आपातकालीन प्रावधान में ऐसी व्यवस्था करने का प्रयत्न किया गया है कि इसका शासन द्वारा दुरुपयोग ना किया जा सके और राष्ट्रपति द्वारा अनुच्छेद तीन सौ बावन के सब क्लॉज तीन के अंतर्गत आपातकाल की घोषणा तभी की जा सकेगी जब मंत्रिमंडल लिखित रूप से राष्ट्रपति को ऐसा परामर्श दे। और अनुच्छेद ये जो अनुच्छेद ये जो दूसरे नंबर पे दे रखा है, अनुच्छेद चौहत्तर के सब पार्ट वन के अनुसार राष्ट्रपति को सलाह देने के लिए एक मंत्रिपरिषद होगी जिसका प्रधान जो है वह प्रधानमंत्री होगा। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब था वह क्या था? वह था option number A is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या बोल रहा है? क्वेश्चन बोल रहा है कि भारतीय संविधान के निम्नांकित अनुच्छेद में कौन राज्य की विधानसभाओं के गठन का प्रावधान जो है वह प्रस्तुत करता है? तो कौन सा अनुच्छेद या प्रावधान प्रस्तुत करता है? वह करता है अनुच्छेद number 170। Option number A is the right answer. और भारतीय संविधान के अनुच्छेद 170 के तहत राज्य की विधानसभाओं के गठन का प्रावधान जो है वह किया गया है। और अनुच्छेद 171 के तहत विधान परिषदों की संरचना के बारे में बताया गया है। और अनुच्छेद 172 में राज्यों के विधानमंडलों की अवधि तथा 173 अनुच्छेद में राज्य के विधानमंडलों की सदस्यता के लिए अर्हताएँ क्या-क्या होंगी उनका उल्लेख जो है वह किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वह है option number A is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन बोल रहा है कि भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किस एक के अंतर्गत विधान परिषद की स्थापना या समाप्ति की जो है वह व्यवस्था की गई है। तो कौन से अनुच्छेद के तहत की गई है? यह अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के तहत की गई है। Option number B is the right answer. संविधान के अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के सब पार्ट एक में एक के अनुसार अनुच्छेद एक सौ अड़सठ में अनुच्छेद एक सौ अड़सठ में किसी बात के होते हुए भी संसद विधि द्वारा किसी विधान परिषद वाले राज्य में विधान परिषद के समापन के लिए तथा ऐसे राज्य में जिसमें विधान परिषद नहीं है विधान परिषद के सृजन के लिए उपबंध जो है वह कर सकेगी, रूल बना सकेगी। यदि उस राज्य की विधानसभा ने इस आशय का संकल्प विधानसभा की कुल सदस्य संख्या के बहुमत द्वारा तथा उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों की संख्या से कम से कम दो तिहाई बहुमत द्वारा पारित किया है तो अनुच्छेद एक सौ अड़सठ में राज्यों के विधानमंडलों के गठन का प्रावधान तथा अनुच्छेद 171 में विधान परिषदों की संरचना का जो है वह उल्लेख किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब था वह क्या था? वह इस क्वेश्चन का सही जवाब था option number B is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन बोल रहा है कि किसी राज्य में विधान परिषद की स्थापना और समाप्ति का प्रावधान है भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत यह बताया गया है या अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर में बताया गया है। Option number B is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि राज्य विधान परिषद का प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में जो है वह रखा गया है? वह रखा गया है अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर में। Option number B is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि उत्तर प्रदेश के राज्यपाल ने विधानसभा के सत्र के आयोजन के लिए इसके अध्यक्ष को निर्देश दिया। ऐसा करने में वे उन अधिकारों का उपयोग कर रहे थे जो उनके पद में निहित है। कौन से अनुच्छेद का उपयोग कर रहे थे? अनुच्छेद एक सौ पचहत्तर दो के द्वारा यह किया जा रहा था। Option number C is the right answer. भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ पचहत्तर दो के अनुसार राज्यपाल राज्य के विधानमंडल में उस समय लंबित किसी विधेयक के संबंध में संदेश या कोई अन्य संदेश उस राज्य के विधानमंडल के सदन या सदनों को भेज सकता है। जिस सदन को कोई संदेश इस प्रकार भेजा गया है उस सदन, वह सदन जो होगा उस संदेश द्वारा विचार करने के लिए अपेक्षित विषय पर सुविधानुसार शीघ्रता से विचार करेगा। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब था वह क्या था? इस क्वेश्चन का सही जवाब था option number C is the right answer. Option number C is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार राज्य के राज्यपाल के द्वारा मुख्यमंत्री की नियुक्ति जो है वह की जाती है। तो किस अनुच्छेद के तहत की जाती है? वह अनुच्छेद एक सौ चौंसठ के तहत की जाती है। Option number B is the right answer. संविधान के अनुच्छेद एक सौ चौंसठ के अंतर्गत राज्य के राज्यपाल द्वारा मुख्यमंत्री की नियुक्ति की जाती है और अनुच्छेद एक सौ चौंसठ के सब क्लॉज एक के अनुसार मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल करेगा और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राज्यपाल मुख्यमंत्री की सलाह पर करेगा और मंत्री जो है वह राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत अपने पद जो है वो धारण करेंगे। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब था वह था option number B is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि राज्यपाल राज्य की विधानसभा को संबोधित करेंगे, संबंधी प्रावधान भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में किए गए हैं या भारत के संविधान में अनुच्छेद एक सौ छिहत्तर में बताया गया है। Option number B is the right answer. अनुच्छेद एक सौ छिहत्तर के अनुसार राज्यपाल विधानसभा के लिए प्रत्येक साधारण निर्वाचन के पश्चात प्रथम सत्र के आरंभ में और प्रत्येक वर्ष के प्रथम सत्र के आरंभ में विधानसभा में या विधान परिषद वाले राज्य की दशा में एक साथ समवेत दोनों सदनों में अभिभाषण करेगा। और अनुच्छेद एक सौ बहत्तर में राज्य विधानमंडलों की अवधि के बारे में बताया गया है। अनुच्छेद एक सौ बयासी में विधान परिषद का सभापति और उपसभापति होगा ये बताया गया है। अनुच्छेद एक सौ तिरासी में ऑप्शन नंबर डी वाला, डी वाला जो है उसमें सभापति और उपसभापति का पद रिक्त होना, पदत्याग और पद से हटाया जाना बताया गया है। और अनुच्छेद एक सौ सतासी में राज्य विधानमंडल का सचिवालय के बारे में बताया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब था वह क्या था? वह था option number B is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि किसी राज्य में राज्यपाल की नियुक्ति संविधान के अनुच्छेद किस अनुच्छेद के तहत किया गया है? वह अनुच्छेद 155 के तहत किया गया है। Option number C is the right answer. अनुच्छेद 155 के तहत भारत के राष्ट्रपति द्वारा राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है और अनुच्छेद एक के अनुसार प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा तथा एक ही व्यक्ति दो या दो से अधिक राज्यों के लिए राज्यपाल जो है वो नियुक्त किया जा सकता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब था वह था option number C is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राज्यपाल को क्षमादान की शक्ति जो है वह प्राप्त है? तो राज्यपाल को क्षमादान की शक्ति जो है वह किसमें प्राप्त है? वह अनुच्छेद नंबर 161 में प्राप्त है। Option number B is the right answer. भारतीय संविधान के अनुच्छेद 161 के अनुसार किसी राज्य के राज्यपाल को उस विषय संबंधी जिस विषय पर राज्यपाल की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार है, किसी विधि के विरुद्ध किसी अपराध के लिए सिद्ध दोष ठहराए गए किसी व्यक्ति के दंड को क्षमा, उसका प्रतिलंबन, विराम या परिहार करने की अथवा दंडादेश में निलंबन, परिहार या लघुकरण की शक्ति जो है वह प्राप्त होती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वह क्या है? वह है option number B is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन में दो सूचियां दे रखी हैं, सूची एक और सूची दो, आपको सही मिलान करना है। अनुच्छेद एक सौ तिरपन जो है वो गवर्नर का शासनादेश रिलेटेड है, ए का हो जाएगा दो। अनुच्छेद एक सौ चौवन जो है वो राज्यपाल के कार्यकारी अधिकार को निर्देशित निर्दिष्ट जो है वो करता है, तो बी का क्या हो जाएगा? बी का हो जाएगा चार। अनुच्छेद 155 जो है वह राष्ट्रपति द्वारा गवर्नर की नियुक्ति के बारे में बताया गया है, सी का हो जाएगा, सी का हो जाएगा एक। उसके बाद अनुच्छेद 156 जो है वो राज्यपाल का कार्यकाल निर्दिष्ट करता है, तो डी का क्या हो जाएगा? डी का हो जाएगा तीन। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वह क्या है? वह है option number B is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि न्यायाधीशों की वेतन एवं पेंशन संबंधी प्रावधान भारतीय संविधान के किस भाग में जो है वह किया गया है, किस अनुसूची में किया गया है? वह अनुसूची नंबर, अनुसूची नंबर दो में किया गया है। Option number C is the right answer. भारतीय संविधान की दूसरी अनुसूची में राष्ट्रपति, राज्य के उपराज्यपालों, उच्चतम न्यायालय तथा उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों, संसद तथा राज्य विधानमंडल के अध्यक्ष, सभापति और उपाध्यक्ष, उपसभापति तथा नियंत्रण नियंत्रक महालेखा परीक्षक के वेतन के संबंध में, किसके वेतन के संबंध में प्रावधान जो है वह किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वह क्या है? वह है option number C is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत न्यायालयों द्वारा संसद की कार्यवाही की जांच करना प्रतिबंधित किया गया है? तो किस अनुच्छेद के आधार पर किया गया है? या अनुच्छेद 122 के आधार पर किया गया। Option number B is the right answer. और ये जो अनुच्छेद 126 दे रखा है, अनुच्छेद 126 में कार्यकारी मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति का प्रावधान किया गया है। और अनुच्छेद नंबर 127 में जो है न्यायाधीशों की नियुक्ति का विवरण दिया गया है तथा न्याय न्यायाधीशों की नियुक्ति के विवरण के बारे में बताया गया। और अनुच्छेद एक उनतालीस जो है इसमें कतिपय विषयों पर रिट जारी करने की उच्चतम न्यायालय की शक्ति का उल्लेख जो है वह किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वह क्या है, वह है option number B is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन बोल रहा है कि भारत में सुधारात्मक याचिका उच्चतम न्यायालय में निम्न अनुच्छेद के अंतर्गत दाखिल की जा सकती है। तो किस अनुच्छेद के तहत दाखिल की जा सकती है, वह 142, अनुच्छेद नंबर 142 के तहत दाखिल की जा सकती है। Option number C is the right answer. सुधारात्मक याचिका की अवधारणा जो है वो संविधान के अनुच्छेद 142 के विश्लेषण से निकलती है और सुप्रीम कोर्ट द्वारा पहली बार एक केस हुआ था अशोक रूपा, कौन सा, अशोक रूपा बनाम अशोक हुर्रा, अशोक हुर्रा 2002 का ये मामला था। इनके मामले में सुधारात्मक याचिका का प्रयोग जो है वह किया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वह क्या है, वह है option number C is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन बोल रहा है कि संविधान का कौन सा अनुच्छेद उच्चतम न्यायालय को उसके द्वारा दिए गए निर्णय अथवा आदेश के पुनरावलोकन हेतु जो है वह अधिग्रहित करता है। तो कौन से अनुच्छेद में यह करता है, या अनुच्छेद 137 में करता है। Option number A is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद या प्रावधान करता है कि सर्वोच्च न्यायालय द्वारा घोषित कानून भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर सभी न्यायालयों के लिए बाध्यकारी होगा। तो कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत बताया गया है, अनुच्छेद 141 के अंतर्गत बताया गया है। Option number B is the right answer. और अनुच्छेद नंबर 140 में उच्चतम न्यायालय की आनुवांशिक आनुषंगिक शक्तियों का, आनुवांशिक नहीं है, आनुषंगिक शक्तियों का वर्णन है, अर्थात संसद विधि द्वारा उच्चतम न्यायालय को किसी अनुपूरक शक्तियों का प्रदान करने के लिए उपबंध करती है। और अनुच्छेद नंबर 142 में सर्वोच्च न्यायालय का वह साधन है जिसके माध्यम से वह ऐसी महत्वपूर्ण नीतियों में परिवर्तन कर सकता है जो जनता को प्रभावित करती है। और अनुच्छेद नंबर 143 में राष्ट्रपति की उच्चतम न्यायालय से परामर्श करने की जो है वह शक्ति का वर्णन किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब था वह क्या था, वह था option number B is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है, इसमें बोल रहा है कि कौन सा सुमेलित नहीं है, आपको वो बताना है। अनुच्छेद 143 में सर्वोच्च न्यायालय की सलाहकारी अधिकारिता, ये बात सही है। अनुच्छेद 136 में अपील के लिए सर्वोच्च न्यायालय की विशेष इजाज़त, ये भी बात सही है। अनुच्छेद 226 में उच्च न्यायालय की रिट जारी करने की शक्ति, ये भी बात सही है। और अनुच्छेद 141 में सर्वोच्च न्यायालय की रिट जारी करने की शक्ति, ये जो बात है ना, वह बात जो है वह गलत है। क्या है, यह बात जो है वह गलत है। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग यही बात जो है वह सही हो जाएगी। Option number C is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन में सूची दे रखा है, आपको मिलानी करना होगा। तो आर्टिकल 215 जो है वो क्या बताता है, आर्टिकल 215 जो है उच्च न्यायालय का अभिलेख न्यायालय होता है या बताता है। तो ए का क्या हो जाएगा, ए का हो जाएगा 4। आर्टिकल नंबर 222 जो है वह किसी न्यायालय का एक उच्च न्यायालय से दूसरे उच्च न्यायालय में किसी न्यायाधीश का एक उच्च न्यायालय से दूसरे उच्च न्यायालय में अंतरण के बारे में बताता है। आर्टिकल नंबर 222 बी का हो जाएगा बी एक। और आर्टिकल नंबर 226 में रिट जारी करने के बारे में बताया गया है, तो सी का क्या हो जाएगा? सी का हो जाएगा तीन। और आर्टिकल नंबर 227 में सभी न्यायालयों के अधि अधीक्षण की शक्ति के बारे में बताया गया है, तो यह किससे रिलेटेड हो जाएगा? तो डी का हो जाएगा दो। तो इकतालीस बत्तीस जो है वही सही जवाब हो जाएगा। इकतालीस बत्तीस किसमें है? इकतालीस बत्तीस है आपका ऑप्शन नंबर ए में। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। ओके, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किस अनुच्छेद के अंतर्गत कोई नागरिक अपने मौलिक अधिकार की रक्षा के लिए उच्च न्यायालय में याचिका दायर जो है वह कर सकता है। तो मैंने बताया था रिट जारी कर सकता है अनुच्छेद 226 के according. Option number C is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि भारत के संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किसके अनुसार प्रत्येक राज्य की कार्यपालिका शक्ति का इस प्रकार प्रयोग किया जाएगा जिससे संघ की कार्यपालिका शक्ति के प्रयोग में कोई अड़चन ना हो या उस पर कोई प्रतिकूल प्रभाव जो है वह ना पड़े। किसके अकॉर्डिंग? अनुच्छेद दो सौ सत्तावन के according. Option number A is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि भारतीय संविधान के भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अंतर अंतर्राष्ट्रीय समझौते को प्रभावी बनाने हेतु संसद जो है वो राज्य सूची के विषय पर कानून जो है वो बना सकती है। कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत? अनुच्छेद नंबर दो सौ तिरपन के अनुसार। Option number D is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय समझौते को प्रभावी बनाने हेतु संसद राष्ट्रीय सूची के विषय पर कानून बना सकती है। तो किस अनुच्छेद के अंतर्गत बताया गया है? या अनुच्छेद नंबर दो सौ तिरपन के अकॉर्डिंग बताई गई है। Option number D is the right answer. और आज के अंतिम प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, आपको सही सुमेलित करना है। अनुच्छेद जो 178 है वो विधानसभा में अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष के बारे में बताता है, तो बी का क्या हो जाएगा? बी का हो जाएगा एक। उसके बाद जो है राज्यों में विधायिका का जो गठन है वह बताया गया है अनुच्छेद एक सौ अड़सठ के अकॉर्डिंग, तो ए का क्या हो जाएगा? ए का हो जाएगा तीन, ए का हो जाएगा तीन। और फिर उसके बाद सदस्यों के जो वेतन भत्ते हैं वो अनुच्छेद एक सौ पंचानवे में बताया गया, तो सी का हो जाएगा चार। और वित्त विधेयक की परिभाषा जो है वो एक सौ निन्यानवे में बताया गया है, तो डी का हो जाएगा, डी का हो जाएगा दो। तो इकतीस बयालीस जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। और इकतीस बयालीस किसमें है? वह है ऑप्शन नंबर सी में। तो option number C is the right answer. तो ये जो सीरीज चल रही है कैसी लग रही है आपको, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए और वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।